नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, monthly current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग बात करेंगे दिसंबर महीने की, दिसंबर 2023 के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो जैसा कि आप सब जानते हो, जो भी monthly current affairs आती है ये दो सेगमेंट में, दो पार्ट में आती है। पहले सेगमेंट में हम लोग एक तारीख से पंद्रह तारीख को कवर करते हैं और उसके बाद दूसरे सेगमेंट में हम लोग सोलह तारीख से तीस या इकतीस तारीख को कवर करते हैं। तो ये दूसरा पार्ट है। पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो यहाँ पर देख लीजिएगा। और ऐसे ही सभी महीनों की करंट अफेयर को पाने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है monthly current affairs का। तो बहुत ही शानदार तरीके से डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ आपको बताया जाएगा और आप monthly current affairs पढ़ करके भी अपने अंदर कॉन्फिडेंस ला सकते हो करंट अफेयर के किसी भी एग्जाम के लिए। शुरू करते हैं हम। MJT ऐप पर इसकी पीडीएफ वगैरह दी जाती है, ये भी ध्यान रखना। पीडीएफ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल फ्री में, कोई कॉस्ट नहीं लगनी है पीडीएफ की। टेलीग्राम पर भी पीडीएफ भेज जाती है, वहाँ से भी डाउनलोड कर लेना। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किसने 2023 के लिए इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार जीता है? तो 2023 के लिए इस बार इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार मिला है अली अबुल अवाद को और डेनियल बैरन बोइम को, इन दोनों को मिला है। तो इस बार दो विजेता हैं, ध्यान रखना। ये दोनों देख लीजिए, डेनियल बोरे बोहिम और अली अबुद अवाद, इन दोनों को मिला हुआ है। अच्छा, एक ये फिलिस्तीनी शांति कार्यकर्ता हैं और एक अर्जेंटीना के हैं। 2022 का अगर पूछा जाए तो अभी 2022 के लिए भी दिया गया था, ये 2023 के लिए था। 2022 के लिए इंडिकल, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को दिया गया और trained nurses association of India को दिया गया। और यहीं अगर 2021 का आपसे पूछा जाए, 2021 का, तो याद होगा आपको प्रथम नाम के एनजीओ को दिया गया था, प्रथम नाम के एनजीओ को दिया गया था। आगे, हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं, ट्रांसजेंडर्स के लिए मुफ्त बस यात्रा योजना शुरू की? तो अभी हाल ही में तेलंगाना राज्य सरकार ने ये योजना शुरू की है। राज्य में महिलाओं और ट्रांसजेंडर्स के लिए फ्री में बस में यात्रा कर सकेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये महालक्ष्मी योजना के नाम से जाना जाएगा। छह गारंटी वादे का हिस्सा है जो कि कांग्रेस सरकार ने वहां पर विधानसभा चुनाव से पहले घोषणा की थी, मतलब कांग्रेस ने, पार्टी ने घोषणा की थी और वहां पर कांग्रेस की सरकार बनी है। ठीक है, तो तेलंगाना सरकार ने ये घोषणा की हुई है महालक्ष्मी योजना की। राजीव आरोग्य श्री योजना भी शुरू की गई है। अब इसके तहत 10 लाख रुपए तक का बीमा कवरेज उपलब्ध कराया जाएगा। ऐसे ही जैसे ये राजीव आरोग्य श्री है, ऐसे ही राजस्थान में चिरंजीवी योजना थी जब कांग्रेस पार्टी वहां पर थी तो, लेकिन अब बीजेपी की गवर्नमेंट आ गई है तो उन्होंने क्या किया है कि चिरंजीवी योजना को आयुष्मान भारत योजना से मर्ज कर दिया है, है ना। देखो, चिरंजीवी योजना के तहत 25 लाख का मुआवजा मिलता था, सॉरी मुआवजा नहीं, मतलब 25 लाख का स्वास्थ्य बीमा कवरेज मिलता था और आयुष्मान भारत योजना में 5 लाख का, का मिलता था, लेकिन अभी वहां पर मर्ज कर दिया गया है दोनों।
हाल ही में किस शहर ने सबसे बड़ी पठन गतिविधि के लिए एक Guinness book of world record बनाया? तो दोस्तों अभी पुणे में सबसे ज़्यादा मात्रा में लोग एक साथ आए और पढ़े पढ़े मतलब पठन गतिविधि किए, इसके लिए एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से लोग इकट्ठा हुए थे और सब ने मिल करके पढ़ाई करी। तीन हज़ार छाछठ प्रतिभागियों को शामिल किया गया और ये सबसे बड़े सहयोगी पढ़ने के कार्यक्रम था। तो इसने चीन के पिछले रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। तो ये कहाँ पर हुआ जी? पुणे में। अगला, बीसीसीआई ने पूर्व भारतीय क्रिकेट कप्तान एम एस धोनी की जर्सी नंबर को रिटायर कर दिया है। ये जर्सी का नंबर कितना है? तो ये तो आप सबको पता होगा, धोनी की जर्सी का नंबर था सात और अब इस सात नंबर को बीसीसीआई ने रिटायर करने का प्लान किया है। देखो जर्सी नंबर किसी खिलाड़ी का जर्सी जो होता है, जो पीछे नंबर लिखा होता है वो होता है जर्सी नंबर। तो रिटायर करने का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ अब आने वाले कोई भी खिलाड़ी को सात नंबर की जर्सी नहीं दी जाएगी। ये जर्सी रिजर्व कर दी गई है या कहें रिटायर कर दी गई है धोनी के लिए। ऐसा केवल भारत में दो खिलाड़ियों के लिए किया गया है, एक तो सचिन तेंदुलकर के लिए जिनकी जर्सी का नंबर होता है दस, ठीक है, और एक इनके लिए महेंद्र सिंह धोनी के लिए जिनका नंबर है सात, ठीक है ना। तो ये दोनों पॉइंट याद रखना। तो सात नंबर जर्सी अब होगी रिटायर। ओके, तो अब आगे आने वाले कोई भी खिलाड़ी को ये नहीं मिलेगा। कप्तान धोनी की कप्तानी में दोस्तों आपको पता है कि तीनों आईसीसी का खिताब भारत को मिला था। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत को जिताया इन्होंने 2007 में, ओडीआई वर्ल्ड कप 2011 में, चैंपियंस ट्रॉफी 2013 में इन्होंने जिताया था इनकी कप्तानी में। सचिन तेंदुलकर की भी जर्सी को रिटायर किया गया है। अगला, हाल ही में किस देश ने पृथ्वी पर सबसे गहरा लैब लॉन्च किया है? तो दोस्तों सबसे गहराई में स्थित लैब लॉन्च किया है अभी चाइना ने। चाइना जो है ये बहुत ही डीप जा करके एक लैब बनाया हुआ है। तो ये बताया जा रहा है 2400 मीटर की, यानी कि समझो लगभग ढाई किलोमीटर की गहराई में स्थित ये लैब है, लेबोरेटरी है इसकी, और ये दुनिया की सबसे गहरी और सबसे बड़ी भूमिगत प्रयोगशाला है। ये क्या करेंगे यहाँ पर? ये यहाँ पर अल्ट्रा लो रेडिएशन बैकग्राउंड सुविधा के साथ डीप अंडरग्राउंड और फ्रंटियर फिजिक्स एक्सपेरिमेंट्स करेंगे, ठीक है ना, जिसे डर्फ के नाम से भी जाना जाता है। तो ये करेंगे, तो इसके लिए इन्होंने लॉन्च किया हुआ है। अगला, 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में विजय की याद में 16 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाते हैं? तो 16 दिसंबर को दोस्तों हम लोग मनाते हैं विजय दिवस। 1971 में भारत और पूर्वी पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ, मतलब पूर्वी क्या, पाकिस्तान पूरा पूरा आकर के युद्ध लड़ा था, लेकिन ये युद्ध हुआ था बांग्लादेश बॉर्डर पर, ठीक है, भारत पाकिस्तान के बीच में। और इसी के बाद बांग्लादेश एक नया देश बनकर के उभरा, पहले वो पूर्वी पाकिस्तान था। तो यहाँ पर भारत ने तिरानवे हज़ार से ज़्यादा उनके सोल्जर्स को जो, जो है वो आत्मसमर्पण करवाया था, सरेंडर करवाया था पाकिस्तान के। तो बहुत बड़ी जीत हुई थी भारत की, और इसी की याद में हम लोग मनाते हैं 16 दिसंबर को विजय दिवस, ठीक है ना। पाकिस्तान के जनरल अमीर अब्दुल्ला खान नियाजी, इन्होंने समर्पण किया था अपने तिरानवे हज़ार सैनिकों के साथ।
अगला, भारत में एफडीआई प्राप्तकर्ता के रूप में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? एफडीआई मतलब होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यानी अगर कोई फॉरेन से डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट आता है तो उसे एफडीआई कहते हैं। अगर वो देश में आ रहा है विभिन्न हिस्सों में तब तो वो हुआ कि विदेश का, और अगर किसी राज्य में पार्टिकुलरली आकर के वो लग रहा है तो वो हुआ कि राज्य में एफडीआई प्राप्त हुआ। तो एफडीआई सबसे ज़्यादा कहाँ पर प्राप्त हुआ है? महाराष्ट्र में, ठीक है ना, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। अब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कोई कर रहा है तो हो सकता है कोई कंपनी इन्वेस्ट कर रही हो, हो सकता है कोई इंडिविजुअल इन्वेस्ट कर रहा हो, दोनों ही मामले में एफडीआई माना जाएगा। एफडीआई को इतना हम लोग तवज्जो क्यों देते हैं? क्योंकि जब एफडीआई आता है तो वो विदेशी करेंसी लेकर के आता है, अमूमन डॉलर में आता है। जब डॉलर में इन्वेस्टमेंट होगा तो अपना मुद्रा कोष बढ़ता है, तो फॉरेक्स एक्सचेंज जो है ना वो बढ़ता है। जब वो बढ़ता है, अपने पास फॉरेक्स रिजर्व ज़्यादा बढ़ता है तो अपनी मुद्रा जो है वो मजबूत होती है। अगला, तो यहाँ पर देखो जो है ये महाराष्ट्र है, ये टॉप है, उसके बाद गुजरात है, ठीक है। तो महाराष्ट्र जो है इन्होंने यहाँ के उदय उद्योग मंत्री हैं उदय सामंत, इन्होंने बताया कि पिछले तीन महीनों में अट्ठाईस हज़ार आठ सौ अड़सठ करोड़ रुपए का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आकर्षित किया गया है। दिसंबर 2023 में किस व्यक्ति को IFIE द्वारा चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किए गए हैं अभी हाल ही में कौन? विपिन चंद्रा। विपिन चंद्रा आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ये एशिया सॉफ्ट टेक्नोलॉजीज के संस्थापक और सीईओ हैं और इनको अभी interactive forum on Indian economy यानी IFIE के द्वारा सम्मानित किया गया है चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से। किसने दिया अवार्ड? राज्यपाल जी कर्नाटक के जो हैं उन्होंने आकर के इनको गोल्ड मेडल दिया और एक सर्टिफिकेट दिया। अगला, हाल ही में किसने मेड फॉर इंडिया एआई कृत्रिम का अनावरण किया है? कृत्रिम, तो made for India artificial intelligence है कृत्रिम, और इसको लॉन्च किया है अभी हाल ही में किसने? भाविश अग्रवाल ने। भाविश अग्रवाल आप जानते हो ये ओला के फाउंडर एंड सीईओ भी हैं, तो इन्होंने इसे लॉन्च किया हुआ है कृत्रिम नाम से। ये इंडिया का अपना एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। ये भी चैटबॉट की तरह ही काम करेगा, जैसे चैट जीपीटी वगैरह है वैसे ये भी है। अच्छा, चैट जीपीटी की अगर बात करें तो चैट जीपीटी किसका प्रोडक्ट है? चैट जीपीटी जो है ये ओपन एआई का प्रोडक्ट है। किसका? ओपन एआई का। ऐसे गूगल ने अपना गूगल बार्ड लॉन्च किया हुआ है, गूगल बार्ड लॉन्च किया हुआ है। अच्छा, गूगल के ना वैसे तो कई सारे हैं, तो गूगल को आप ऐसे ही लिख लो, गूगल पहले लिख लो। गूगल के कई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल आ गए हैं, जैसे गूगल का बार्ड आ गया है, गूगल का स्पैरो आ गया है, स्पैरो आ गया है। गूगल ने जेमिनी के साथ समझौता किया और जेमिनी को खरीद लिया है, जेमिनी एआई। तो ये सभी जो हैं गूगल के प्रोडक्ट हैं, ठीक है ना। यहाँ कृत्रिम जो होगा, कृत्रिम का मतलब कृत्रिम होता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समझ लो। तो इसे दो फॉर्म में इन्होंने लॉन्च किया है, बेसिक और प्रो। जानते ही हो प्रो जो होता है वो पेड होता है। तो भाविश अग्रवाल ने इसे लॉन्च किया है। अगला, हाल ही में किस राज्य में समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना की राज्यसभा को मंजूरी मिली? तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय ये तेलंगाना में खोला जाएगा और इसको राज्यसभा ने भी मंजूर कर दिया है। समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की खास बात यह है कि ये दुनिया का पहला जनजातीय विश्वविद्यालय है, मतलब ट्राइबल के लिए पहला विश्वविद्यालय है, यूनिवर्सिटी है। तो इसके लिए यहाँ पर देखो शिक्षा मंत्री ने बताया कि राज्यसभा में भी ये मतलब डिस्कशन हुआ और राज्यसभा में भी पास हो गया, लोकसभा में पहले भी पास हो गया था। तो अब यानी कि ये विश्वविद्यालय खोला जाएगा। कहाँ पर खोला जाएगा? ये तेलंगाना में खोला जाएगा। इसकी घोषणा पीएम मोदी जी ने की हुई थी जब ये तेलंगाना दौरे पर थे। तो आठ सौ नवासी करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। ओके, अगला, हाल ही में ओमान के सुल्तान कितने दिवसीय राजकीय यात्रा पर भारत आए? तो अभी हाल ही में ओमान के सुल्तान भारतीय दौरे पर आए थे, प्रधानमंत्री से भी मिले, राष्ट्रपति से भी मिले। इनका तीन दिवसीय ये दौरा था, पंद्रह तारीख से लेकर के सत्रह तारीख तक का इनका दौरा था दिसंबर महीने में, है ना। तो यहाँ पर देखो आप द हिंदू का आर्टिकल है, India Oman in talks for comprehensive economic partnership agreement. तो इन्होंने आया हुआ है, ये आए हुए और यहाँ पर इन्होंने इकोनॉमिक और उन सब पर बात की। आगे अभी आगे बात चल रही है इंडिया और ओमान से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर, एफटीआई पर। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट एफटीआई अगर हो जाएगा ना तो हम अपना जो है मुक्त व्यापार समझौता इनसे भी हो जाएगा। फिलहाल द्रौपदी जी मुर्मू जी से मिले, राष्ट्रपति हैं जो कि, और प्रधानमंत्री से भी मिले, पंद्रह से सत्रह तक आए थे। दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंध 1955 में स्थापित हुए थे, तो ये भी एक बड़ी बात है। अगला, हाल ही में किस खिलाड़ी ने आईटीएफ विश्व चैंपियनशिप पुरस्कार 2023 जीता? तो आईटीएफ विश्व चैंपियनशिप पुरस्कार जीत लिया है नोवाक जोकोविच ने पुरुषों के लिए और आर्याना सबलंका ने महिलाओं के लिए। तो उपरोक्त दोनों आपका सही होगा, ये फॉर मेल और ये फॉर फीमेल या कहें कि विमेन कैटेगरी में इन्होंने जीता हुआ है। नोवाक जोकोविच and Aryna Sabalenka win ITF world championship award for 2023। Sabalenka का ये पहला था, नोवाक जोकोविच जो है ये आठ बार जीत चुके हैं, इनका आठवां ये पुरस्कार था। अच्छा, नोवाक जोकोविच अगर आपको याद हो तो ये सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीतने वाले भी खिलाड़ी हैं। इन्होंने ना टोटल 24 ग्रैंड स्लैम अपने पूरे कर लिए हैं। किसी भी इंडिविजुअल के द्वारा ये अपने आप में एक हाईएस्ट नंबर है। नोवाक जोकोविच सर्बिया के रहने वाले हैं। हाल ही में कहाँ पर भारत की सबसे तेज सौर इलेक्ट्रिक नाव बाराकुडा लॉन्च की गई? भारत की सबसे तेज सोलर इलेक्ट्रिक नाव बाराकुडा ये कहाँ पर लॉन्च की गई है? ये अभी लॉन्च की गई है केरला में। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। आप ऑप्शन देख सकते हो आर्टिकल भी, India's fastest solar electric boat Barracuda, Barracuda इसका नाम दिया गया है। बाराकुडा नाव जो है पर्यावरण अनुकूल और समुद्री परिवहन में एक महत्वपूर्ण कदम है और ये नोवाल्ट सोलर एंड इलेक्ट्रिक बोट्स के द्वारा बनाया गया। अल्लापुझा केरल में इसे लॉन्च किया गया और चलाया जाएगा। ठीक है, अगला, 17 दिसंबर 2023 को निम्न में से किस, किसने गुजरात में बनी सूरत डायमंड बोर्स बिल्डिंग का इनॉग्रेशन किया? तो सूरत डायमंड बोर्स इसका उद्घाटन किया प्रधानमंत्री मोदी जी ने। ये दुनिया की दुनिया की सबसे बड़ी ऑफिस बिल्डिंग है, ठीक है ना, world world largest office building. इसने क्या किया है, इसने पीछे कर दिया है किसको, पेंटागन को। पेंटागन अमेरिकी रक्षा विभाग है और उसकी ऑफिस जो है वो दुनिया में 80 सालों तक दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग के रूप में रह रही थी, लेकिन 80 सालों बाद उसका रिकॉर्ड तोड़ा भारत के सूरत में, कहें कि डायमंड बोर्स ने, क्योंकि सूरत में जो है, सूरत को ही डायमंड सिटी कहते हैं और सूरत में दुनिया भर का 90 परसेंट से ज़्यादा हीरा यहाँ पर पॉलिश किया जाता है या कहें ट्रेड किया जाता है। तो इसी बिल्डिंग में ये किया जाएगा। अब से 3500 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है सूरत गुजरात में। 17 दिसंबर को पीएम मोदी ने इसका इनॉग्रेशन किया हुआ है। ओके, दुनिया के बानवे परसेंट नेचुरल डायमंड की मैन्युफैक्चरिंग यहीं पर होती है। अगला, भारतीय वायुसेना ने किस किस अभ्यास में समर वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली का सफल परीक्षण किया? एक ही किस रहेगा यहाँ पर, समर वायु रक्षा प्रणाली, इसका सफलतम परीक्षण अभी हाल ही में अस्त्र शक्ति नाम के एक अभ्यास में किया है। किसने? भारतीय वायुसेना ने। अस्त्र शक्ति अभी अभ्यास किया गया। जमीन से हवा में मार करने वाली ये समर मिसाइल है और भारतीय वायुसेना के द्वारा इसका परीक्षण किया गया है। क्लियर है? Surface to air missile for assured retaliation ये है। तो युद्ध अभ्यास अस्त्र शक्ति 2023 के दौरान इसका सफल परीक्षण किया गया। अगला, हाल ही में आयोजित खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 में किस राज्य ने सबसे ज्यादा मेडल जीते? तो खेलो इंडिया पैरा गेम्स अभी आयोजित किया गया और इसमें हरियाणा ने सबसे ज्यादा मेडल जीते हुए हैं। देखो, खेलो इंडिया पैरा गेम्स जो है ये पैरा एथलीट के था, इसके लिए था और पहली बार आयोजित किया गया था। पैरा एथलीट के लिए भी खेलो इंडिया ने अपना खेलो इंडिया एक का एक नया संस्करण शुरू किया। अब तक हमने देखा Khelo India youth game, Khelo India आपने देखा कि यूनिवर्सिटी गेम है ना, अब ऐसे ही खेलो इंडिया पैरा गेम्स होना शुरू हुआ है। तो पहला आयोजन जो है कहाँ आयोजित किया गया? दिल्ली में आयोजित किया गया और इसका मस्कट जो है, मस्कट याद रखना, मस्कट था उज्ज्वला, मस्कट यानी कि हिंदी में बोलते हैं शुभंकर, शुभंकर। तो शुभंकर किसका क्या था? उज्ज्वला। हरियाणा 105 मेडल के साथ सबसे ज़्यादा ज़्यादा मेडल जीता इसने। दूसरे पर उत्तर प्रदेश रहा बासठ मेडल के साथ, तीसरे पर रहा तमिलनाडु बयालीस पदक के साथ। क्लियर है? आगे, हाल ही में काशी तमिल संगमम के आयोजन के दौरान निम्न में से किस एआई ने पीएम मोदी के भाषणों का भारतीय भाषाओं में अनुवाद किया? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए, भारतीय आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक प्रोडक्ट को प्रमोट भी किया गया इसी थ्रू। काशी तमिल संगमम के आयोजन के दौरान पीएम मोदी जी जो भाषण दे रहे थे उनका भारत के अन्य अन्य भाषाओं में लगातार, मतलब कि समझ लो ऑन द स्पीच ये ट्रांसफर ट्रांसलेशन कर रहा था। नाम है इसका भाषिनी। भाषिनी भारत का भी ए आई है जो लैंग्वेज का ट्रांसलेशन बहुत ही अच्छे से भारतीय भाषाओं में करता है। बाकी मैंने चैट जीपीटी के बारे में बताया ही, ये ओपन एआई का है, ओपन एआई का है और गूगल मैंने आपको बताया कि गूगल जो है ये गूगल बार्ड जो है ये गूगल का है, है ना, गूगल का है। स्पैरो जो है ये भी गूगल का ही है, गूगल का है, और ये इंडिया का है। तो भाषिनी नाम का ये था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो ऑन द मतलब कि रियल टाइम पर ये कर रहा था ट्रांसलेशन। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में काशी तमिल संगम का आयोजन किया गया है। हाल ही में किस देश की फिल्म चिल्ड्रंस ऑफ नोबडी ने कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में सबसे बेस्ट फिल्म होने का अवार्ड जीता है? तो चिल्ड्रंस ऑफ नोबडी ये जो है फिल्म है इजराइल की, और इस फिल्म को अभी अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल कोलकाता में मिला है अवार्ड। इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल जो है कोलकाता इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ये भी आयोजित किया गया 5 से 12 दिसंबर 2023 को, ठीक है। तो यहाँ पर उनतीसवां संस्करण था, ये रविंद्र सदन में आयोजित किया गया। कुछ और अवार्ड जो आपको यहाँ पर जानने चाहिए, जिन्हें कहा जाता है golden royal Bengal tiger award. तो golden royal Bengal tiger award for best film children of nobody Erez Tadmor के द्वारा बनाई गई, और golden royal Bengal tiger award for best director Carlos Daniel Malve, for best documentary challenge को विशेष जूरी पुरस्कार मिला चलचित्रों एकोन को, ठीक है ना, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। हाल ही में कहां पर पीएम मोदी जी ने विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र स्वर्वेद महामंदिर का अनावरण किया? ये जो है ये वाराणसी में बनाया गया है और दुनिया का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र है, मेडिटेशन केंद्र है। यहाँ पर ना लोग आकर के मेडिटेट करेंगे, मेडिटेशन करेंगे और ये ध्यान लगाएंगे मतलब, और ये दुनिया का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र है। देखो ये सब चीज़ें भारत में ही मिल सकती है। सात मंजिला चमत्कार आंतरिक शांति के लिए ये बीस हज़ार साधकों का स्वागत कर सकता है। एक बार में बीस हज़ार लोग आकर के मेडिटेशन यहाँ पर कर सकते हैं। स्वर्वेद महामंदिर इसका नाम है। वाराणसी के उमराहा में ये स्थित है। 2004 से बनाया जाना शुरू हुआ था, 19 साल लगे इसे बनाने में। हाल ही में किस देश ने अंडर 19 एशिया कप का खिताब जीता? तो अंडर 19 एशिया कप का खिताब जीत लिया है बांग्लादेश ने। पहली बार बांग्लादेश ने जीता। बांग्लादेश ने यूएई को हराया फाइनल मैच में, यूएई में ही आयोजित किया जा रहा था। तो देखो एक सौ पंचानवे रन से इन्होंने फाइनल में यूएई को हरा दिया। समझ में नहीं आ रहा है कि यूएई इंडिया जैसे देशों को हरा करके पहुंची कैसे वहां पर फाइनल तक। फिलहाल जो भी है बांग्लादेश जो है जीत गया है। यूएई में ही आयोजन किया गया था, तो ये तो कमेटी की टीम थी तो उनको पहुंचना ही था फाइनल भाई, नहीं तो ए टीम, नहीं तो बी टीम, नहीं तो सी टीम। अपने गांव में तो ऐसे ही होता है, जब टूर्नामेंट होता है तो कमेटी की टीम तो फाइनल पहुंचती ही है। ऐसे ही ये भी थे, ये भी फाइनल पहुंचे थे। फिलहाल प्लेयर ऑफ द मैच रहे आसिफुर रहमान सिबली और यही रहे प्लेयर ऑफ द सीरीज भी। थोड़ा सा आपसे बातचीत कर लूँ, देखो 20 क्वेश्चन हो जाए हैं गए हैं, थोड़ा सा हम लोग ब्रेक ले लेते हैं और आगे फिर उसके बाद बढ़ेंगे हम लोग। देखिए किताब आई हुई है अपनी अमेजन पर, और किताब जो है अगर आपने नहीं लिया है अभी तक तो उसको ले डालो, क्योंकि किताब खत्म होने के बाद फिर दिक्कत हो जाएगी। आप लोग फिर बाद में जब यही थोड़े दिन बाद जनवरी लास्ट में या फरवरी में जब आप डिमांड करते हो तो हमको बुरा लगता है जी कि जब किताब लाई गई थी तब तो लिए नहीं, आप बाद में आप मांग रहे हो, सो सो कर उठते हो। अभी ठीक जैसे ऑफर वाले में हुआ, अब बहुत बुरा लगता है लोगों को मतलब रिप्लाई करने में ऐसे लोगों को, लेकिन क्या करें, जब ऑफर एंड हो गया उसके दूसरे दिन तीसरे दिन भी मैसेज कर रहे हैं, कह रहे हैं कि हमें इतने में चाहिए, इतने में चाहिए। जब ऑफर रहता है तब उनको होश नहीं आता है। अगर ऐसा कभी हुआ करे कि ये जैसे टाइम डेट टाइम ड्यूरेशन दिया गया है कि भैया ऑफर जो है इतने से इतने दिन के बीच में चलेगा, तो आपके पास अगर मान लो पैसा नहीं है, व्यवस्था नहीं है, मन बना रहे हो, सोच रहे हो लेने के लिए, तो आपको करना क्या है, सिर्फ एक मैसेज डाल देना है कि सर मुझे लेना है, मेरे लिए एक रिजर्व रखिएगा, मैं दो दिन बाद आपका पेमेंट करके तब ले लूँगा। ये भी हो सकता है। अगर मान लो थोड़ा सा मूड बना रहे हो, जैसे कि थोड़ा थोड़ा सोच रहे हो, थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि ले सकते हैं या नहीं भी ले सकते हैं, तब भी एक मैसेज डाल दो, कोई ज़बरदस्ती नहीं किया जाता। कभी यहाँ से किसी के पास फ़ोन नहीं जाता है, है ना। ऐसा नहीं है कि आप, मैंने बहुत सारे देखा है कि ऐसे भी मतलब बुराई तो नहीं करना चाहिए अपने ही विभाग का, लेकिन ऐसा है कि जैसे ही आप किसी का आप ऐप डाउनलोड करो तुरंत आपके पास कॉल जाएगी और पूछा तुरंत, मतलब कि आप एप्लीकेशन खोले भी नहीं हो लेकिन कॉल आनी शुरू हो जाएगी, कौन सा लेना है, क्या लेना है, क्या लेना। आप हमारी तरफ से कभी नहीं देखोगे कि कभी कोई कॉल गई हो ऐप डाउनलोड करते ही। जब आप लोग व्हाट्सएप करते हो, जब आप लोग को प्रॉब्लम होती है कि कोई मान लो दिक्कत आ रही है समझने में या कुछ करने में, और आप उधर से तीन चार कॉल लगाए हुए हो, तब इधर से रिप्लाई में कॉल जाती है, है ना। तो इसलिए जो है आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के, क्योंकि ये जो mjt ऐप है ना, इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ आपको क्वालिटी एजुकेशन देना है। तो आपको सिर्फ एजुकेशन दिया जाएगा, आपको कोई चीज़ ज़बरदस्ती बेचा नहीं जाता है, है ना। आपका अगर मन करे, आपको लगता है कंटेंट में दम है, डेमो देखिए, हर चीज़ का डेमो अवेलेबल है, डेमो देखिए, उसके बाद जा करके आप परचेज कीजिए। नेगोशिएशन की भी सुविधा यहाँ पर देता हूँ कि अगर किसी को कोई थोड़ा बहुत जैसे कम ज़्यादा में भी लेना है तो वो भी बात करता है तो उसका भी दे दिया जाता है, क्योंकि हमारा मकसद होता है कि लोगों तक कंटेंट पहुँचे, है ना। चलिए आगे, हाल ही में छत्तीसगढ़ विधानसभा के नए स्पीकर कौन चुने गए? तो छत्तीसगढ़ विधानसभा के नए स्पीकर दोस्तों कौन चुने गए हैं? अभी चुने गए हैं कौन कौन? रमन सिंह। रमन सिंह, पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह को यहाँ के विधानसभा का स्पीकर चुना गया है। और मुख्यमंत्री किसे चुना गया है? विष्णुदेव साय को, यहाँ विष्णुदेव हो गया है, विष्णुदेव साय को चुना गया है, ठीक है ना। ये मुख्यमंत्री हैं। और देखो ये यहाँ पर ये रमे रमन सिंह जी हैं, ये बन गए विधानसभा के अध्यक्ष। ये भूपेश बघेल, आपको नाम याद आ रहा होगा, ये पुराने पिछले मुख्यमंत्री थे, ठीक है ना। और ये जो हैं ये नए मुख्यमंत्री हैं विष्णु देव साय जी। क्लियर है। तो सात बार की विधायक हैं, पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, राजनांदगांव से सीट से रहे हैं, चार बार लगातार इन्होंने जीत हासिल की थी। छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय बीजेपी पार्टी से। विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता कौन सा देश है? तो प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता कौन सा देश है? भारत। भारत के आसपास भी कोई नहीं है। दूसरे पर मैक्सिको है और मैक्सिको लगभग आधा के बराबर भारत के प्राप्त करता है प्रेषण। प्रेषण मूलतः रेमिटेंस।
रेमिटेंस क्या है? देखो, एक तो ये रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक ने जारी की है, ये बात ध्यान रखना। दूसरी बात, रेमिटेंस क्या है? रेमिटेंस ये है कि जब कोई व्यक्ति जो है वो आ, कुछ बढ़िया स्पेशल क्वालिटी ले करके कुछ भी करके बाहर जाता है, विदेशों में जाता है कमाने, विदेशों में जाता है कमाने, तो फिर कमाने के बाद अपने परिवार वालों को खर्चे भेजता है। तो अपने परिवार वालों को जो धन भेज भेजता है वो उसे कहते हैं रेमिटेंस। अब यहाँ रेमिटेंस को भी जोड़ा जा रहा है या रेमिटेंस को भी इतना महत्व दिया जा रहा है कि मैं क्वेश्चन लिया हूँ, इसके पीछे का कारण क्या है? इसके पीछे भी सेम वही कारण जो एफडीआई का है। एफडीआई के केस में क्या होता है कि लोग कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं अपना प्रॉफिट कमाने के लिए। तो एक प्रकार से वो इन्वेस्ट तो किए, पैसा आया तो विदेश से भारत में, लेकिन अल्टीमेटली वो कमाएंगे भी, भाई कमाने के ही मकसद से लोग इन्वेस्ट करते हैं। तो चलो उनको हम लोग तवज्जो दिए, लेकिन उससे भी ज़्यादा हम लोग सबसे ज़्यादा हमें सम्मान इनको देना चाहिए जो रेमिटेंस भेजते हैं। क्यों? क्योंकि ये भेजते हैं अपने परिवार वालों के खर्चे के लिए। ये खर्चे के लिए मतलब ये पैसा आता भी यहाँ पर है और यहीं की इकोनॉमी में ये खर्च भी हो जाता है, तो ये सबसे ज़्यादा है। अब ये पैसा आता है तो सेम वही बात कि आएगा विदेश से तो विदेशी करेंसी में आएगा, करेंसी एक्सचेंज होगा, यहाँ पर फॉरेक्स रिजर्व में स्टोर होगा और फॉरेक्स रिजर्व अपना मजबूत होगा, है ना। चलिए इसी वजह से इनको भी कहते हैं। तो यहाँ पर देख लो 125 बिलियन डॉलर का प्रेषण भारत ने प्राप्त किया है और यहाँ पर देखो भारत 125 के साथ ये रहा है टॉप पर 2023 में, और मैक्सिको दूसरे पर सड़सठ बिलियन डॉलर लगभग आधा पे है, तीसरे पे चीन है, फिर फिलिस्तीन, फिर मिस्र वगैरह है। विश्व बैंक की बात करें तो उन्नीस सौ चौवालीस में स्थापना हुई थी, वाशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है। अजय बंगा भारतीय मूल के हैं जो कि अध्यक्ष बन चुके हैं। आगे, हाल ही में हुई आईपीएल 2024 के लिए नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने? तो देखो आईपीएल 2024 का ऑक्शन हो चुका है, सबसे ज़्यादा महंगे खिलाड़ी खरीदे गए हैं कौन इस बार? Mitchell Starc. Mitchell Starc Australia के तेज गेंदबाज हैं और इनको 24.75 करोड़ में खरीदा गया है। मतलब आप सोचो 24.75 करोड़ में आईपीएल खेलने के लिए कोलकाता नाइट राइडर्स ने इन्हें खरीदा हुआ है मिचेल स्टार्क को। पैट कमिंस को वहीं 20.5 करोड़ में खरीदा गया। भाई दोनों ने ना ऑस्ट्रेलिया को वर्ल्ड कप जिताने में अहम भूमिका निभाई थी इस बार। इस बार ऑस्ट्रेलिया विश्व विजेता रहा है। चलिए फिलहाल चेन्नई सुपर किंग और मुंबई इंडियंस सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल टीमें रही हैं। दोनों ने पाँच पाँच बार अभी तक आईपीएल खिताब जीते हुए हैं। आईपीएल जो है ये शुरू होगा जल्द ही। हाल ही में अब्दुल फतेह अल सीसी किस देश के तीसरी बार प्रेसिडेंट बने हैं? तो अब्दुल फतेह अल सीसी जो है ये मिस्र के राष्ट्रपति हैं। इनका नाम आपको याद होना चाहिए, अगर आप डेली करंट अफेयर देखते हो, फॉलो करते हो तो नाम जरूर याद होगा। क्यों? क्योंकि ये आए हुए थे 26 जनवरी को भारत में मुख्य अतिथि के रूप में। 26 जनवरी 2023 वाले में ये मुख्य अतिथि थे, मुख्य अतिथि थे भारत के, है ना। अच्छा, 2024 वाले में कौन रहेंगे? 2024 वाले में पहले बुढ़ऊ दादा को बुलाया गया था, लेकिन बुढ़ऊ दादा ने मना कर दिया, तो फिर अब आएंगे फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन। इमैनुअल मैक्रॉन है ना, इमैनुअल मैक्रॉन आएंगे। पहले जो बाइडन को बुलाया गया था लेकिन वो मना कर दिए। तो ये फिलहाल अब्देल फतेह अल सीसी हैं, एक बार फिर से ये प्रेसिडेंट पद का चुनाव जीत चुके हैं। नवासी परसेंट इनको मतदान मिला है, है ना। 2014 से ये हैं लगातार। तो राजधानी जो है काहिरा है यहाँ की और मुद्रा इजिप्टियन पाउंड होती है। विजय हजारे ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता? विजय हजारे ट्रॉफी 2023 इसको इस बार जीत लिया है दोस्तों हरियाणा की टीम ने। हरियाणा ने राजस्थान को हराया फाइनल में और जीत लिया विजय हजारे ट्रॉफी। विजय हजारे टूर्नामेंट ये घरेलू टूर्नामेंट होता है, क्रिकेट का टूर्नामेंट होता है। और मैंने आपको बताया घरेलू टूर्नामेंट के लिए daily current affairs में आपको याद कराया था कि घरेलू टूर्नामेंट जो भी होगा उसके लिए बीसीसीआई ने किसको स्पॉन्सर दिया है, स्पॉन्सर बनाया है, टाइटल स्पॉन्सर। तो आप बताओगे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को, फर्स्ट बैंक को। ये है घरेलू टीम, घरेलू टूर्नामेंट का स्पॉन्सर। फिलहाल राजस्थान उप विजेता रहा है और पहली बार हरियाणा ने जीता है। हाल ही में कौन सी एयरलाइन 100 मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बनी? तो ये बन गई है दोस्तों इंडिगो। घरेलू स्तर पर इसने 100 मिलियन, 100 मिलियन मतलब आप समझ रहे हो, 100 मिलियन मतलब 10 करोड़ यात्रियों को इसने सफ़र कराया है एक साल में, वो भी। तो ये एक नया रिकॉर्ड है इसका और दुनिया की ऐसी 10 सबसे बड़ी एयरलाइंस में से शामिल हो चुकी है। भारत में सबसे बड़ी ऐसी एयरलाइन बन गई है, सबसे ज़्यादा व्यापार करने वाली। दूसरे स्थान पर ये एयर इंडिया है। अगला, हाल ही में इंडियन स्ट्रीट प्रीमियर लीग में किसे मुंबई टीम का मालिक बनाया गया? मुंबई टीम का मालिक बनाया गया, टीम का कप्तान बनाया गया। अच्छा, ये इंडियन स्ट्रीट प्रीमियर लीग है, sorry, Indian street premier league भी शुरू हुआ है। ये टी टेन फॉर्मेट में होगा, टी टेन फॉर्मेट में होगा। टी टेन मतलब कि दस दस ओवर का होगा, एक नया कॉन्सेप्ट है। और ये टेनिस बॉल से होगा, किससे होगा? टेनिस बॉल से, है ना। और ये टीयर टू टीयर थ्री सिटीज़ के लिए शुरू किया है बीसीसीआई ने और इसमें मुंबई टीम का मालिक अमिताभ बच्चन को चुना गया है, ठीक है ना, इंडियन स्ट्रीट प्रीमियर लीग। तो ये एक नया फॉर्मेट होगा, अब फिर से शुरू होने जा रहा है एक नए प्रकार का आईपीएल, समझो टीयर टू टीयर थ्री सिटीज़ के लिए खास करके। तो यहाँ पर टेनिस बॉल से होगा, लेदर बॉल नहीं होगी। दूसरी बात, दस दस ओवर का मैच होगा, ठीक है ना। और इसमें फ्रेंचाइजी मुंबई टीम का ले लिए हैं कौन, इसके मालिक बन गए हैं अमिताभ बच्चन। ये दो से नौ मार्च तक आयोजित होना है और ऐसे ही और टीम के मालिक धीरे धीरे बनते जा रहे हैं, जैसे कि हैदराबाद, मुंबई, बेंगलुरु, चेन्नई, कोलकाता और श्रीनगर अभी छः टीमें हैं। तो इसमें अक्षय कुमार और ऋतिक रोशन ने श्रीनगर और बेंगलुरु की टीम ले ली है। ऐसे ऐसे अभी और लोग ले लिए होंगे। आगे, हाल ही में किस पुस्तक ने गाजा कैपिटल बिजनेस बुक पुरस्कार जीता? तो Gaza capital business book award जीत लिया है दोस्तों किसने? अगेंस्ट ऑल ऑड्स ने और विनिंग मिडल इंडिया ने। उपरोक्त तो दोनों ऑप्शन आपका हो जाएगा करेक्ट। इन दोनों ने, इन दोनों बुक्स ने जीत लिया हुआ है ये पुरस्कार। गाजा कैपिटल का ये बिजनेस बुक अवार्ड है, अगेंस्ट ऑल ओड्स और विनिंग मिडल इंडिया। पंद्रह लाख की पुरस्कार राशि इनको मिली हुई है।
अगला, हाल ही में डॉक्टर पूनम खेत्रपाल ने किस देश का national order of merit gold medal जीता? तो पूनम खेत्रपाल ये दोस्तों अभी भूटान में काम कर रही हैं और भूटान के द्वारा ही इनको सम्मानित किया गया है। डॉक्टर पूनम खेत्रपाल जो हैं, ये देखिए, ये awarded Bhutan national order of merit gold medal. ये है पूनम खेत्रपाल, भारतीय हैं ये, और ये भूटान में डब्ल्यू एच ओ की साउथ ईस्ट एशिया की क्षेत्रीय निदेशक हैं, रीजनल डायरेक्टर हैं। तो इसलिए इनको सम्मानित किया गया है इनके योगदान के लिए, डब्ल्यू एच ओ के लिए, ये जो भूटान के लिए जो काम कर रही हैं डब्ल्यू एच ओ की तरफ से। ओके, हाल ही में अमेरिका की किस अदालत ने डोनाल्ड ट्रंप को राष्ट्रपति पद के लिए अयोग्य ठहरा दिया? तो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं अब कोलोराडो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अयोग्य ठहरा दिए हैं कि ये अब राष्ट्रपति पद का चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप जो कि 45वें राष्ट्रपति थे यूएसए के, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के, ये कोलोराडो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये चुनाव नहीं लड़ सकते। लेकिन वहाँ पर चूंकि मैंने आपको बताया हुआ है कि वो फेडरेशन है, तो वहाँ पर और भी कोर्ट्स हैं, ठीक है, आपके यहाँ नहीं लड़ सकते, दूसरी जगह तो लड़ सकते हैं। तो ऐसा भी नहीं है कि नहीं लड़ पाएंगे चुनाव, चुनाव तो लड़ेंगे ही ये, है ना, और हो सकता है जीत भी जाए, क्योंकि यहाँ पर बुढ़ऊ दादा का काफ़ी विरोध भी हो रहा है। तो बहुमत, देखिए यहाँ पर बहुमत का मानना है ट्रंप चौदहवें संशोधन की धारा तीन के तहत राष्ट्रपति पद संभालने के लिए अयोग्य हैं। अगला, प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो नेशनल मैथमेटिक्स डे दोस्तों मनाया जाता है 22 दिसंबर को। 22 दिसंबर को श्रीनिवास रामानुजन जी की जयंती होती है। भारत के महान गणितज्ञ थे। महज 32 वर्ष की उम्र में इन्होंने बहुत सारी थ्योरीज, बहुत सारे फॉर्मूलाज दे दिए। 32 साल की उम्र में इनका निधन हुआ था और इसी वजह से 32 साल से कम उम्र के जो गणितज्ञ हैं आज के टाइम पर, उनको शस्त्र रामानुजन पुरस्कार भी दिया जाता है, इन्हीं की याद में, इन्हीं के सम्मान में। फिलहाल इनका जन्म हुआ था 22 दिसंबर को, इसलिए 22 दिसंबर को मनाते हैं राष्ट्रीय गणित दिवस, ठीक है ना। अच्छा, अगर विश्व गणित दिवस पूछा जाए तो विश्व गणित दिवस आप बता देना, विश्व गणित दिवस जो है ना ये बता देना पाई के दिन मनाया जाता है। पाई, पाई आप जानते हो ना, पाई, पाई का मतलब क्या होता है, तीन दशमलव एक चार, यही तो वैल्यू आप पढ़े हो, तीन दशमलव एक चार एक। तो ये तीन से आप समझिएगा मार्च और चौदह से समझिएगा चौदह तारीख, अमेरिका वगैरह में उल्टा पढ़ते हैं, मार्च चौदह कहते हैं। तो याद रखना चौदह मार्च को मनाया जाता है विश्व गणित दिवस, ठीक है ना, पाई की वैल्यू के अनुसार। और राष्ट्रीय गणित दिवस बाईस दिसंबर को। दोनों चीज़ें आप याद रखना। 2023 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार रोई किसियांग झांग को दिया गया, ठीक है ना, रोई किसियांग झांग को। आगे, हाल ही में किसे हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया? तो हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया है संजीव जी को। किसे? संजीव को। देखो यहाँ पर साहित्य अकादमी अवार्ड्स जो दिए गए हैं चौबीस भाषाओं में दिए गए हैं, वो सभी आपके सामने पूरा लिस्ट है और चौबीस व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है चौबीस भाषाओं में, तो ये आपके सामने लिस्ट है। यहाँ पर संजीव को याद रखना, मुझे पहचानो के लिए हिंदी भाषा में मिला है। ऐसे ऐसे और सब है। पूरा डिटेल के लिए आप डेली करंट अफेयर वाली भी देख सकते हो वीडियो, यहाँ पर मैं पीडीएफ दूंगा वो भी आप पढ़ सकते हो। देखो एक चीज़ और है, एक चीज़ और है, ये लिस्ट मैं आपको दूंगा, आप परेशान ना हो, थोड़ा सा मेरी बात सुन लो। यहाँ पर ना ये monthly current affairs ये समझकर पढ़ाया जाता है कि आपका रिवीजन अच्छे तरीके से हो सके और टू द पॉइंट जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप तक पहुँच जाए। लेकिन मैं आपसे हमेशा रिकमेंड यही करूंगा कि आप डेली करंट अफेयर देखने की आदत बनाओ। 20 से 25 मिनट की वीडियो डेली सुबह में आती है, अगर आप वो देखने की हैबिट बना लिए ना तो समझ लो एक आयुर्वेदिक दवा आप खा रहे हो। और आयुर्वेदिक दवा की खास बात यह होती है कि वो रोग को तो मिटाता ही मिटाता है, रोग को जड़ से मिटाता है, उसके समझ लो रोग का वंश ही नाश कर देता है, पूरा जड़ से खत्म कर देगा, कभी जीवन में रोग नहीं होगा। हाँ, वो धीरे धीरे लेकिन असर करता है। ऐसे ही डेली करंट अफेयर आयुर्वेदिक दवा है, धीरे धीरे आपको देखने को मिलेगा ना, महज एक महीना आप कंटिन्यू करोगे, एक महीने में ही आपके अंदर एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस आ जाएगा। आपको करंट अफेयर में कॉन्फिडेंस आएगा, आपका स्टैटिक जीके काफ़ी मजबूत हो जाएगा, आपको जीके जीएस की जानकारी हो जाएगी और आप अगर यहाँ से क्लास लेते हो तो बहुत सारी चीज़ों के कॉन्सेप्ट भी आप जान पाओगे। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि डेली करंट अफेयर भी ज़रूर प्रीफर किया करो। दो चार दिन देख कर लगा करके देख लो एक बार, ठीक है, उसके बाद फिर आपकी आदत खुद ही बन जाएगी। monthly current affairs अच्छी बात है, लेकिन डेली करंट अफेयर बहुत अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव शुरू हुआ? तो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव हरियाणा में शुरू हुआ है। हरियाणा में मतलब आयोजित किया गया है, कुरुक्षेत्र हरियाणा में, जहां पर महाभारत हुआ था वहीं पर अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव आयोजित किया गया। तो यहाँ पर पवित्र ग्रंथ गीता की महाआरती और महापूजन भी किया गया, बहुत सारे श्लोकों का उच्चारण किया गया। 17 दिसंबर से 24 दिसंबर तक ये आयोजित हुआ यहाँ पर। अगला, हाल ही में किसे औद्योगिक जल उपयोग दक्षता श्रेणी के तहत फिक्की जल पुरस्कार सम्मानित किया गया? तो फिक्की जल अवार्ड मिला है एनटीपीसी कांति को। एनटीपीसी के कांति वाले यूनिट को मिला हुआ है। एनटीपीसी देखिए यहाँ पर Kanti unit FICCI water award जीते हुए हैं, रिसीव्ड वाटर अवार्ड। तो ये ग्यारहवां संस्करण था फिक्की का जल पुरस्कार का और इसे मिला है। फिक्की के बारे में बात करें तो federation of Indian chambers of commerce and industry, स्थापना 1927, हेडक्वार्टर नई दिल्ली और डॉक्टर अनीस शाह अभी नए अध्यक्ष बने हैं, नए अध्यक्ष बने हैं, इनका नाम आप याद रखना, ठीक है। अगला, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि एनएचएआई, इसके द्वारा त्वरित आपातकालीन प्रतिक्रिया के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? तो त्वरित आपातकालीन प्रक्रिया के लिए प्रतिक्रिया के लिए NHAI ERS emergency response system app launch किया गया। तो NHAI ERS बहुत ही आसान है, आप याद कर सकते हो, आर्टिकल आपके सामने है, डिटेल्स आपके सामने है। तो मोटर वाहन अधिनियम 1988, केंद्रीय मोटर वाहन नियम उन्नीस सौ नवासी, इसके तहत सड़क सुरक्षा को बढ़ाने के लिए ये लाया गया है ये मोबाइल ऐप। इसके लिए कंप्यूटर एडेड डिस्पैच सिस्टम के साथ समझौता भी किया है। स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की और नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है, अध्यक्ष हैं संतोष कुमार यादव। अगला, हाल ही में किसको मरणोपरांत वीर चक्र से सम्मानित किया गया? तो मरणोपरांत वीर चक्र से सम्मानित किया गया दोस्तों lieutenant vice admiral Binoy Roy Chowdhury को। बेनाय रॉय चौधरी ये भारत पाकिस्तान युद्ध में अपनी बहादुरी के लिए ये मरणोपरांत वीर चक्र से सम्मानित किए गए हैं। वाइस एडमिरल बिनाय रॉय चौधरी दोस्तों 1971 के युद्ध में आईएनएस विक्रांत पर थे और इंजीनियरिंग अधिकारी के रूप में काम कर रहे थे और वहाँ पर इस युद्ध में ये वीरगति को प्राप्त हुए थे। इस वजह से इनको अभी वीर चक्र से सम्मानित किया गया है और इनको एन इंजीनियर पार एक्सीलेंस की उपाधि भी दी गई थी उस टाइम पर। इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत में काम करने के लिए पसंदीदा राज्य कौन सा है? तो वो राज्य है केरल। केरल सबसे ज़्यादा पसंदीदा राज्य है कर्मचारियों के लिए, इंडिया स्किल रिपोर्ट ये कहती है। तो Kerala most preferred state to work in India skill report ये बताती है। कोच्चि और तिरुवनंतपुरम में युवा जो हैं वो प्रमुख रूप से रूप से रोजगार गंतव्य के रूप में चुनते हैं। अगला, भारत ने गणतंत्र दिवस 2024 के लिए किस देश के राष्ट्रपति को आमंत्रित किया है? तो मैंने जैसा कि अभी आपको बताया, फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन जो हैं ये आएंगे भारत के दौरे पर। उन्होंने एक्सेप्ट भी कर लिया है इनविटेशन। इससे पहले जो बाइडन को कहा गया था और मैंने शायद पिछले या उसके पहले वाली करंट अफेयर में आपको बताया था कि जो बाइडन को इन्वाइट किया गया है, लेकिन अब उन्होंने मना कर दिया है, तो इसलिए अब ये वाला अपडेट कर लीजिएगा, ये आएंगे, फ्रांस के राष्ट्रपति आएंगे, ठीक है ना। चलिए, होता क्या है, ये लोग आ, मना कर देते हैं, यहाँ वीडियो बन गई रहती है, अब वीडियो में वो चीज़ें हटाएं या तो, है ना, तो याद रखना अपडेट हो जाओ, इसीलिए कहता हूँ आप भी अपडेटेड रहा करो। बैस्टिल डे परेड के लिए पीएम मोदी को उन्होंने बुलाया था और वहाँ पर गए हुए थे पीएम मोदी और उनको वहाँ के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से भी सम्मानित किया था फ्रांस ने। अब देखो मोदी ने इनको बुला लिया है। अगला, हाल ही में किसे टैगोर साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया? तो टैगोर साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया है दोस्तों अभी हाल ही में किसे? सुकृता पाल को। सुकृता पाल आपको यहाँ पर दिख रही हैं, इनको सम्मानित किया गया है अभी टैगोर साहित्य पुरस्कार के। इनको इनकी पुस्तक salt and pepper selected poems इसके लिए ये अवार्ड मिला है। तो ये टैगोर साहित्य का छठा पुरस्कार जीती हुई हैं। 5000 अमेरिकन डॉलर और एक टैगोर की प्रतिमा इनको दी गई है। ये अवार्ड जो है 2018 में पीटर बुंडलो ने शुरू की थी। खेलो इंडिया यूथ गेम का छठा संस्करण 19 जनवरी से कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो खेलो इंडिया यूथ गेम का छठा संस्करण होगा दोस्तों तमिलनाडु में। पहला संस्करण हुआ था दिल्ली में, दूसरा हुआ था पुणे में, तीसरा हुआ था गुवाहाटी में, चौथा हुआ पंचकुला में, पांचवा हुआ मध्य प्रदेश में और छठा हुआ कहां पर? ये तमिलनाडु में होने जा रहा है। 19 जनवरी से ये शुरू होगा, ठीक है। तो अनुराग ठाकुर जी इसका अनावरण करेंगे। वीरा मंगाई, ये है शुभंकर वीरा मंगाई, ये शुभंकर है, मस्कट है, याद रखना मस्कट पूछा जाता है। वीरामंगाई कौन थे? वीरामंगाई एक बहुत ही फेमस स्वतंत्रता सेनानी थे जिनका रियल नाम था रानी वेलु नाचियार। तो रानी वेलु नाचियार जो है इन्हीं को आमतौर पर वहाँ वीरमंगई के नाम से जाना जाता था, तो इन्हीं को यहाँ मस्कट चुना गया है। तो तमिलनाडु के चेन्नई, त्रिची, मदुरई, कोयम्बटूर, ये इन सब जगहों पर खेलो इंडिया यूथ गेम होगा, पांचवा छठा संस्करण होगा। खेलो इंडिया यूथ गेम आया है, एशियन गेम पर नजर डाल दो क्योंकि एशियन गेम 2023 जो हुआ यहाँ से क्वेश्चन भी बनेगा आपसे। भारत जो है ये चौथे स्थान पर रहा था मेडल टेबल में। आयोजन हुआ था हांगझोउ चाइना में, उन्नीसवां इस बार का संस्करण था और एशियाड इसे कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। इस बार का मोटो था एवर ऑनवर्ड। पहला इवेंट अगर एशियन गेम की बात करें तो नई दिल्ली में हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, और पिछला इवेंट यानी 2018 वाला अगर बात करें तो जकार्ता में हुआ था इंडोनेशिया में। इस बार वाला हुआ हैंगझोउ चाइना में, और अगला वाला जो होगा वो होगा नगोया जापान में 2026 में। ठीक है जी। मेडल टेबल पर नजर डालें तो भारत जो है ये चौथे स्थान पर रहा, 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल के साथ टोटल 107 मेडल इंडिया को मिले। चाइना टॉप पर रहा। आगे पुस्तक अपनी ब्रह्मास्त्र करंट अफेयर की ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही है अमेजन पर। अमेजन पर five out of five star rating इसकी चल रही है। आप अमेजन से जाकर के इसे ऑर्डर कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ अमेजन पर ही मिलेगी, तो इसलिए आप लोग अमेजन से ही इसे परचेज कर सकते हो। और ये ऑफलाइन बुक है, मतलब आप अपने घर पर मंगवा सकते हो, पहली चीज़। दूसरी चीज़, इसमें जनवरी से दिसंबर 2023 तक का सारा डिटेल करंट अफेयर है और ज़बरदस्त, मतलब आप जा कर के यहाँ पर देखोगे ना रिव्यू लोगों के जो रिव्यूज़ अपलोड हुए हैं, five out of five star rating चल रही है लगातार जब से ये लॉन्च हुई तब से, और सब लोग जितने लोग आ रहे हैं रेटिंग करने फाइव आउट ऑफ फाइव कर रहे हैं। तो आप लोग ना जो रिव्यूज़ दिए हुए हैं लोग, उनको जा कर के देखो और पढ़ो, क्योंकि मैं जो बता रहा हूँ मैं तो बोलूँगा ही भाई मेरा चीज़ है तो मैं तो अच्छा अच्छा बोलूँगा ही। आप देखो जो स्टूडेंट जिनके पास किताब पहुँची है वो लोग इस किताब के बारे में क्या बोल रहे हैं, अपने अपने शब्दों में क्या बोल रहे हैं, तो वो देखिए आप। दूसरी चीज़, इसमें चैप्टर वाइज डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ प्रश्नोत्तर माध्यम में है, आपको वन लाइनर नहीं चिपकाया जा रहा है, है ना। अमूमन देखो मार्केट में अस्सी नब्बे रुपये में वन लाइनर दे देते हैं, वही हर महीने लॉन्च करते रहते हैं। आप लोग भी ले करके उसको उतना थोड़ा सा पढ़ करके संतुष्ट हो जाते हो, खुश हो जाते हो कि बस हमारा तो करंट अफेयर तैयार, और एग्जाम में जा करके आठ क्वेश्चन अपना बर्बाद करके चले आते हो। फिर आके कहते हो कि करंट अफेयर कहाँ से पढ़ें। ये डिटेल करंट अफेयर की पुस्तक है, यहाँ पर क्वेश्चन आंसर माध्यम में है और डिटेल एक्सप्लेनेशन है हर एक क्वेश्चन का। यहाँ से अगर पढ़ करके जाओगे, और ये पतली किताब नहीं है, दो सौ चौंसठ पेज की किताब है, इसीलिए इसका प्राइस 199 है। सबसे महंगी किताब है और सबसे बेस्ट किताब है। दो सौ चौंसठ पेज की किताब है, आप जा करके इसको पढ़ोगे ना तो देखोगे आपके मतलब एक बुक दीजिए उधर से, तो यहाँ पर ये बुक है अपने हाथ में, देखोगे इसकी मोटाई भी देख लो आप, अच्छी खासी मोटी भी किताब है और इसमें डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ चीज़ों को दिया गया है। और सबसे बड़ी बात कि अगर देश अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं हैं तो देश वार है, जैसे ये मालदीव है ना, तो मालदीव के सारे क्वेश्चन मालदीव के एक जगह पर, रूस है तो रूस के सारे क्वेश्चन आपके एक जगह पर। तो इससे क्या होता है कि आपको एक एक देशवार बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाता है। दूसरी बात, अगर राज्य का ऐसे ही मतलब राष्ट्रीय घटनाएं हैं तो राष्ट्रीय घटनाओं में एक एक राज्य का एक एक जगह पर, उत्तर प्रदेश आया तो उत्तर प्रदेश का तीन चार पन्ने का सारा करंट अफेयर एक ही जगह पर पूरे पूरे साल भर का, बिहार आया तो बिहार का सब एक जगह पर। तो इससे एक और फायदा कि अगर आप यूपी स्पेशल की तैयारी कर रहे हो तो आपको अलग अलग ढूंढ करके क्वेश्चन छांटने नहीं पड़ेंगे, उत्तर प्रदेश का सारा करंट अफेयर एक ही जगह पर पढ़ लो आप, है ना। तो ये सबसे खड़ी खास बातें हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, इस किताब में आप जा करके देखना, मज़ा आ जाएगा। ब्रह्मास्त्र करंट अफेयर है, अमेजन पर अवेलेबल है और लिमिटेड कॉपीज़ बची हुई हैं। monthly current affairs में ये मैं बोल रहा हूँ तो समझ लो कि ख़त्म ही है अब, है ना। तो आप जल्दी ही से जा कर के इसको ले सकते हो। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसकी जयंती पर 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय किसान दिवस दोस्तों 23 दिसंबर को मनाया जाता है चौधरी चरण सिंह जी की जयंती पर। ये पूर्व प्रधानमंत्री थे भारत के और इन्होंने किसानों के लिए बहुत सारी योजनाएं लाई, बहुत सारी चीज़ें की और इस वजह से किसान दिवस इन्हीं को डेडिकेट किया गया, इन्हीं की जयंती पर, है ना। तो delivering smart solution for sustainable food security and resilience, ये है इस बार की थीम और चौधरी चरण सिंह की जयंती पर मनाया जाता है ये दिवस, national farmers day. Chaudhary Charan Singh ji का जन्म 1902 में हुआ था, मेरठ जिले उत्तर प्रदेश में नूरपुर में। ये 28 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी से 14 जनवरी 1980 तक भारत के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किए। आगे, हाल ही में किसे 2023 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार दिया गया? इसी वीडियो में मैंने तीन बार आपको बता दिया है। तो रुई किसियांग झांग को दिया गया शस्त्र रामानुजन पुरस्कार। ये 32 साल से कम उम्र के मैथमेटिशियन को दिया जाता है शस्त्र रामानुजन पुरस्कार। रामानुजन जी की याद में दिया जाता है, जो कि भारत के मैथमेटिशियन थे। तो इस बार रुई किसियांग झांग को दिया गया है ना। ये प्रोफेसर हैं, अमेरिका की बर्कले स्थित कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में ये प्रोफेसर हैं। उनको दस हज़ार यूएस डॉलर वाला ये अवार्ड दिया गया है। ठीक है, आगे, हाल ही में श्रीलंका में भारत के नए उच्चायुक्त कौन नियुक्त किए गए? तो श्रीलंका में भारत के हाई कमिश्नर होंगे अब कौन? सुमित संतोष झा। ठीक है ना, सुमित सेठ नहीं, संतोष झा। गोपाल बागले इससे पहले थे, बागले जी गए ऑस्ट्रेलिया में और यहाँ पर जो है संतोष झा अब नियुक्त किए गए हैं। तो दोनों ही नई नियुक्तियां हैं, याद रखना। ऑस्ट्रेलिया में उच्चायुक्त होंगे गोपाल बागले साहब और संतोष झा जो होंगे ये होंगे श्रीलंका में। अगला, किस पद्म पुरस्कार से सम्मानित राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर वी मोहिनी जी का निधन हो गया? तो ये पद्म भूषण से सम्मानित थी, जो कि तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है, और इनका निधन हो गया है। ये है डॉक्टर वी मोहिनी, ठीक है ना। तो इनका निधन हो गया है। ये पूर्व भारतीय महिला आयोग की अध्यक्ष रह चुकी हैं, राष्ट्रीय महिला आयोग की, गिल्ड ऑफ सर्विसेज की ये प्रमुख रह चुकी हैं और डॉक्टर वी वी गिरी की ये बहू हैं, है ना, पतो हैं किसकी, पूर्व राष्ट्रपति जो थे डॉक्टर वी वी गिरी, उनकी ये बहू थी।
अगला, हाल ही में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो देखो, मेजर ध्यान ध्यान रत्न खेल रत्न पुरस्कार ये भारत का खेल के क्षेत्र का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है और इसमें इस बार ये अवार्ड दिया गया रंकी रेड्डी, सात्विक साईराज को और चिराग चंद्रशेखर शेट्टी को। इन दोनों की जोड़ियों के बारे में आपने अक्सर सुना होगा, बहुत सारे किस्से सुने होंगे, बहुत सारे टूर्नामेंट दोनों ने साथ में मिल करके जिताए हुए हैं, सात्विक साईराज और रंकी रेड्डी। तो ये दोनों इस बार खेल रत्न से सम्मानित किए गए। तो 9 जनवरी 2024 को एक समारोह आयोजित करके राष्ट्रपति भवन में इनको राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी अवार्ड देंगे। इस बार 26 को 26 व्यक्तियों को अर्जुन पुरस्कार और 5 खेल शिक्षकों को रेगुलर श्रेणी में द्रोणाचार्य और 3 खेल शिक्षकों को आजीवन श्रेणी में लाइफ टाइम कैटेगरी में ये द्रोणाचार्य पुरस्कार देंगे। द्रोणाचार्य पुरस्कार कोच को दिया जाता है, अर्जुन पुरस्कार खिलाड़ियों को और ये भी खिलाड़ियों को। तो ये कुछ लिस्ट है आपके सामने है, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर दी जाएगी, आप रीड आउट कर लेना। अगला, प्रत्येक वर्ष 25 दिसंबर को किस पूर्व प्रधानमंत्री की जयंती पर सुशासन दिवस मनाते हैं? तो दोस्तों पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर मनाते हैं सुशासन दिवस, गुड गवर्नेंस डे, है ना।
इसको लेकर के बड़ा विवाद हुआ, फिर से लोग धरना देने लगे थे। जो खिलाड़ी थे, साक्षी मलिक जो है वो संन्यास की घोषणा कर दी और बजरंग पूनिया जो है वो पद्मश्री अपना वापस कर दिए थे।
अटल बिहारी वाजपेयी ये तीन बार भारतीय प्रधानमंत्री रह चुके हैं।
तो ऐसी चीज़ें होने लगी तो फिर यहाँ पर सरकार ने क्या किया, पूरा पूरा रद्द कर दिया है।
एक बार तेरह दिन की सरकार, सबसे कम कार्यकाल की सरकार चलाने का रिकॉर्ड इनके नाम है। एक बार तेरह महीनों तक ये सरकार चलाए थे और एक बार इन्होंने अपना पूरा कार्यकाल पाँच सालों का कंप्लीट किया था।
क्योंकि जो चुनाव जीते थे संजय सिंह, बताया जा रहा था ये उनके करीबी हैं और वो वैलिड नहीं है, इस वजह से यहाँ पर किया गया।
तो इन्हीं के जयंती पर मनाया जाता है सुशासन दिवस, गुड गवर्नेंस डे।
हालांकि यहाँ पर दो धड़ों में लोग बटे हुए हैं। उन्नीस सौ बानवे में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया और 2015 में भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से इन्हें सम्मानित किया गया।
उसका मानना है कि हरियाणा में परिवारवाद को बढ़ावा मिल रहा था, इस वजह से यहाँ पर ऐसा किया गया। कुछ का मानना है कि नहीं भैया ये है ही दबंग, है ना। फिलहाल जो भी है अभी के लिए रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया जो है ये निलंबित कर दिया गया है।
आगे हाल ही में टेलीकॉम बिल 2023 को राज्यसभा से भी मंजूरी मिल गई।
ये एक्ट किसकी जगह लेगा?
उन्नीस सौ सड़सठ में इसका, तो ये लेगा टेलीग्राफ एक्ट उन्नीस सौ पचासी, अठारह सौ पचासी की जगह।
इसकी स्थापना हुई थी नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। अगला निन्यानवेवां तानसेन समारोह कहाँ आयोजित किया गया?
इंडियन वायरलेस टेलीग्राफी एक्ट 1933 की जगह और टेलीग्राफ वायर्स एक्ट 1950 की जगह।
तो निन्यानवेवां तानसेन समारोह दोस्तों ये कहाँ हुआ? ग्वालियर में।
तो उपरोक्त सभी हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन।
तानसेन की नगरी ग्वालियर। तानसेन आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए लाया है बिल, इसको किसने लाया है?
तो अकबर के नवरत्नों में से एक नवरत्न थे महान तबला वादक।
अश्विनी वैष्णव जी। क्यों?
तो उन्हीं के सम्मान में यहाँ तानसेन समारोह होता है ग्वालियर में।
क्योंकि वो टेलीकॉम मिनिस्टर भी हैं, रेलवे मंत्री के साथ साथ, ठीक है।
इस बार निन्यानवेवां संस्करण था, मतलब निन्यानवे साल से ये आयोजित हो रहा है, बहुत पुराना है।
अगला कम्युनिकेशन मिनिस्टर।
और इस बार एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है।
हाल ही में भारत सरकार ने किस खेल संघ को निलंबित कर दिया है?
इस बार इंडिया ना वर्ल्ड रिकॉर्ड ही बना रही है।
अब देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है।
गिनीज बुक में, गिनीज बुक वाले परेशान हो जाएंगे कि हमारे बुक में आधा यही लोग भर डालेंगे।
किस खेल संघ को निलंबित कर दिया? तो भारतीय कुश्ती संघ जो है इसको निलंबित कर दिया गया है अभी किसके द्वारा?
हर चीज़ में, हर आयोजन में एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बन रहा है।
भारत सरकार के द्वारा।
यहाँ पर 1500 तबला वादक आए और एक साथ इन्होंने सबने तबला बजाया।
क्यों? क्योंकि यहाँ पर लगातार आरोप प्रत्यारोप चल रहे थे।
इतना तबला बजाया, इतना तबला बजाया कि पूरा पूरा ये नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया।
आपने बृजभूषण शरण सिंह का नाम जरूर सुना होगा, जिन पर बहुत सारी जो कुश्ती महिला खिलाड़ी हैं उन्होंने छेड़खानी के आरोप लगाए थे।
तो यूनेस्को के ने अभी इसे यूनेस्को ने तानसेन को संगीत का शहर भी घोषित किया था।
इसकी वजह से उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था।
एक और याद आ गया, कोझिकोड को, कोझिकोड को, कोझिकोड, कोझिकोड को साहित्य का शहर घोषित किया गया।
जब वो इस्तीफा दिए तो दूसरे नियुक्त किए गए, लेकिन कहा गया कि वो खिलाड़ियों के द्वारा कहा गया कि ये भी भैया उन्हीं के करीबी हैं। तो मतलब क्या हुआ, फिर से वही सारी चीज़ें आएंगी, ध्यान रखना, ये भी पूछा जाएगा।
साहित्य का शहर,
और संगीत का शहर ग्वालियर को घोषित किया था यूनेस्को ने, दोनों पूछा जाएगा आपसे। कहाँ पर पड़ता है? मध्य प्रदेश में। अगला, केंद्र सरकार ने विकलांग व्यक्तियों के लिए आरक्षण विकलांगता की श्रेणियां बढ़ा करके कितनी कर दी हैं? तो केंद्र सरकार ने विकलांग व्यक्तियों के लिए जो आरक्षण दिए जाते थे अब तक तीन श्रेणियों में दिए जाते थे, अब तीन श्रेणी को बढ़ा करके पांच श्रेणी कर दी गई है, है ना। जो फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, जो दिव्यांग पर्सन हैं और पर्सन विद डिसेबिलिटी, उनको तीन श्रेणी में अभी तक आरक्षण मिलता था, अब वो पांच श्रेणी में मिलेगा। ये आपके सामने डिटेल्स है, मैं बढ़ूंगा आगे। दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश कौन है? तो हथियार का निर्यात करना हो तो उसमें अमेरिका टॉप पर रहता ही है हमेशा। अमेरिका सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश है और बताता है अपने आप को कि हम तो भैया ह्यूमन राइट के लिए काम करते हैं। तो ये ह्यूमन राइट के लिए हथियार बेचते हैं। कुल मिला करके देखो कितना बेच रहे हैं, अट्ठारह दूना छत्तीस, मतलब रसिया से दुगना से ज़्यादा भी बेच, बेच रहे हैं, है ना। और फ्रांस है, चाइना है, ये सभी लोगों देखो शांति दूत हैं ये सब भाई। ये सब जो है कहते हैं हम विश्व में शांति स्थापित करेंगे। कैसे? हथियार बेच के। हथियार बेच करके ये अपराध को बढ़ावा दे रहे हैं। जब किसी के हाथ में हथियार आ जाएगा तो वो उसके अंदर अपने आप एक ताकत आ जाती है, अग्रेशन आ जाती है, है ना, कि वो मारने काटने के लिए अपने आप, मतलब ना भी चाह रहा हो, जो कोई सीधा बंदा हो उसके हाथ में हथियार पकड़ा दो, अपने आप वो एकदम एनर्जी एनर्जिएट हो जाएगा। तो फिलहाल ये हुआ। अब खरीदने वाले में अगर पूछा जाए आयात के मामले में, इंपोर्ट के मामले में, तो यहाँ इंडिया टॉप पर है। इंडिया जो है हथियार खरीदने के मामले में सबसे ऊपर है। भाई इंडिया की मजबूरी है, इंडिया ना आज के टाइम पर टू फ्रंट वार से जूझ रहा है। एक तरफ पाकिस्तान है नल्ला, एक तरफ है इधर ये चाइना, तो दोनों की तरफ से देखना है तो भाई देखो इनको तो अपना मजबूत करना ही पड़ेगा, क्योंकि ताकत ही ताकत का सम्मान करती है, जैसा कि एपीजे अब्दुल कलाम जी ने कहा था। अगर हम लोग ताकती रहेंगे तो सामने वाला इज्जत से बात करेगा, है ना। नहीं तो आप देख ही रहे हो कि क्या हम लोग कह के पाकिस्तान को बुलाते हैं। चलो, तो ये सारी चीज़ें हैं। सिपरी रिपोर्ट जारी करता है। सिपरी मतलब Stockholm International Peace Research Institute, Stockholm, इसी के द्वारा ये हमेशा इस हथियार हुआ, ये सब बिक्री हुआ, इन सबसे रिलेटेड ये जारी किया जाता है। आगे, हाल ही में नासा ने किस कंपनी के साथ मिलकर what's on X dot A I नाम का आर्टिफिशियल टूल लॉन्च किया? तो नासा के साथ मिलकर आईबीएम ने ये टूल लॉन्च किया है, what's on X dot A I. ये क्या करेगा? ये अंतरिक्ष में जा करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से एक्सप्लोर करेगा। कैसा? एस्ट्रोनॉमिकल चीज़ें, वही जो हमारे जो ज्योतिषी लोग, जो जो पुराने इतिहासकार और विद्वान थे, वो लिख करके गए हुए हैं चीज़ों को, जो गणनाओं को लिख कर गए हैं, अब वही ये लोग एआई के माध्यम से कैलकुलेट करेंगे। मतलब जैसे कौन सा ग्रह है, कितने दूरी में कैसे आता है, क्या क्या नक्षत्र बनता है, वगैरह वगैरह, तारामंडल से संबंधित चीज़ें। तो ये सब चीज़ें ये लोग अभी करेंगे। आईबीएम ने इसके साथ समझौता किया है, नासा और आईबीएम मिलकर के काम कर रहे हैं। नासा अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है। नासा का मतलब हुआ National Aeronautic and Space Administration. उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापना, वाशिंगटन डीसी हेडक्वार्टर, अध्यक्ष बिल नेल्सन। समय कम है और कम समय में आपको ज़्यादा कंटेंट देना है, क्वेश्चन ज़्यादा है, इसलिए मैं स्पीड में थोड़ा सा चल रहा हूँ। जिनको तेज़ लग रहा होगा वो थोड़ा सा वीडियो प्लेबैक स्पीड 0.75 पर कर लेंगे तो अच्छे से चलेगा। हाल ही में किसने कला और साहित्य के क्षेत्र में यूएई का ग्रेट अरब माइंड्स अवार्ड जीता है? तो यूएई का ग्रेट अरब माइंड अवार्ड जीत लिया है दोस्तों प्रोफेसर वासिनी लॉरेडोज ने। इसे अरब का नोबेल कहा जाता है, अरब का नोबेल कहा जाता है, ये भी ध्यान रखना, पूछा जाएगा। अरब का नोबेल किसे कहा जाता है? यही जो अवार्ड अभी दिया गया है, है ना, यूएई का ग्रेट अरब माइंड्स अवार्ड। तो इसे पाए हैं ये कौन, क्या नाम है, प्रोफेसर वारनी लॉरेडेज। ठीक है, छह क्षेत्रों में ये लोग भी देते हैं, जैसे नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। हाल ही में पहला दिव्यांग खेल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ एथलीट का पुरस्कार किसे मिला? तो ये अवार्ड मिला है सुमित अंतिल को और शीतल देवी को, उपरोक्त दोनों को। दोनों ही पैरा एथलीट हैं और दोनों को पैरा एथलीट की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ पैरा एथलीट का अवार्ड मिला है। पहली बार ये अवार्ड शुरू किया गया है, मतलब अभी पैरा एथलीट को ऐसे अवार्ड दिए नहीं जाते थे, लेकिन इस बार पूरी श्रेणी में, पूरी कैटेगरी में अवार्ड दिए गए हैं। जैसे बेस्ट पुरुष एथलीट का सुमित अंतिल को मिला है, सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट शीतल देवी को, सर्वश्रेष्ठ कोच गौरव खन्ना को और life time achievement award Murlikant Petkar को और Major Dhyanchand team of the year भारतीय ब्लाइंड शतरंज टीम को और सर्वश्रेष्ठ अकादमी का पुरस्कार गौरव खन्ना को दिया गया है। ओके, भारत का पहला एआई शहर किस राज्य में बनेगा? तो एआई शहर बनेगी अब नवाबों का शहर बनेगा एआई शहर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शहर, यानी उत्तर प्रदेश के लखनऊ में बनाया जाएगा एआई शहर। लखनऊ में एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी बसाई जाएगी, है ना। छोटी सी ही सिटी होगी, लेकिन यहाँ पर एआई को बढ़ावा देने वाली इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज या फिर कहीं इससे रिलेटेड रिसर्च प्रोग्राम्स ये सब चलेंगे यहाँ पर, ठीक है ना। तो एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का टारगेट लेकर के अगले पाँच वर्षों में यूपी जो है वो काम कर रहा है। आगे, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक ब्रेकिंग द मोल्ड नाम की पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं दोस्तों रघुराम राजन। रघुराम राजन जो है ब्रेकिंग द मोल्ड के लेखक हैं। यहाँ पर देखिए यह है रघुराम राजन जी, इनकी पुस्तक ये है, पूरा नाम इनका है। ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं तेईसवें नंबर के, और इन्होंने अर्थशास्त्री रोहित लांबा के साथ मिलकर के ये पुस्तक लिखी है। रघुराम राजन की और पुस्तकें अगर पूछी जाएगी तो आप बताना I do what I do, saving capitalism from the capitalist, ठीक है। अगला है, हाल ही में सेबी ने बीएसई के अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति को मंजूरी दी? तो सेबी यानी कि securities and exchange board of India, इसने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है किसे? प्रमोद अग्रवाल को। प्रमोद अग्रवाल जी आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। ये इससे पहले दोस्तों कोल इंडिया लिमिटेड के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं, जो कि एक महारत्न कंपनी है। तो वहां से अब इनको नई जिम्मेदारी मिली है बीएसई के अध्यक्ष के रूप में। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो कि एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, 1875 में स्थापित हुआ था ये, है ना, और दुनिया का दुनिया का दसवां सबसे पुराना और एशिया का सबसे पुराना ये था। प्रेम रायचंद ने इसको स्थापित किया था, संस्थापक थे इसके। तो एस एस मुंद्रा की ये जगह लेंगे कौन? प्रमोद अग्रवाल। अगला, बिस्लेरी का ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? तो बिस्लेरी के ग्लोबल एम्बेसडर बनाई गई हैं दीपिका पादुकोण। दीपिका पादुकोण यहाँ पर दिख रही हैं, ये बिस्लरी की ये होंगी ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर। तो ड्रिंक इट अप के लिए ये प्रचार करेंगे, ये कैंपेन होगा। फोर्ब्स की 2023 की सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीट में टॉप पर कौन है? तो टॉप पर है इगा स्वितेक। इगा स्वितेक दोस्तों ये पोलैंड की खिलाड़ी हैं, टेनिस खिलाड़ी हैं, पोलैंड की हैं। अच्छा, इसमें पीवी सिंधु का भी नाम है, पीवी सिंधु सोलहवें पोजीशन पर है। यहाँ पर देखो ये हैं इगा स्वितेक पोलैंड की और ये हैं पुरसला वेंकटा सिंधु जो कि भारत की हैं। तो ये ओवरऑल सोलहवें नंबर पर हैं, ये बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और ये फर्स्ट पोजीशन पर हैं, ये टेनिस की खिलाड़ी हैं पोलैंड की। तो ये फोर्ब्स ने जारी की है लिस्ट सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली महिलाओं की। इगा स्वितेक की संपत्ति तेईस दशमलव नौ मिलियन डॉलर बताई गई है और यहाँ पर देखो इनकी संपत्ति सात दशमलव एक बताई गई है। ठीक है, अगला, हाल ही में फीफा क्लब वर्ल्ड कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो इसको जीत लिया है दोस्तों मैनचेस्टर सिटी ने। मैनचेस्टर सिटी ने एक नया इतिहास बना दिया है। मैनचेस्टर सिटी का ये पहला फीफा क्लब विश्व कप था और ये जेद्दाह सऊदी अरब में आयोजित किया गया था 12 से 22 दिसंबर के बीच में, बीसवां संस्करण था। तो इसको जीत लिया मैनचेस्टर सिटी ने। किसको हराकर? फ्लुमिनेंस को हराकर। विजिट सऊदी इसका स्पॉन्सर था। फीफा क्लब विश्व कप क्या होता है? जो बहुत सारी क्लब्स हैं जो खेलती हैं, टीमें हैं, आ, उन क्लब्स के बीच में एक फीफा आयोजित कराता है टूर्नामेंट, उसे फीफा क्लब विश्व कप कहते हैं। एक फीफा वर्ल्ड कप कराता है तो उसमें देश जो होता है, देश को रिप्रेजेंट करने वाली टीमें रहती हैं। लेकिन ये जो क्लब होते हैं ना, इसमें मिक्सअप रहते हैं खिलाड़ी। जैसे आईपीएल अपने यहाँ होता है, है ना, तो आईपीएल जब होता है तो उसमें क्या होता है कि सब अलग अलग देशों के भी खिलाड़ी रहते हैं और मतलब अलग अलग राज्यों के भी खिलाड़ी रहते हैं, ऐसे ऐसे। लेकिन जब देश वाला वर्ल्ड कप होता है तो उसमें एक देश के ही सभी खिलाड़ी उसमें रहेंगे अमूमन, है ना। अगला, हाल ही में भारत और किस देश के बीच भविष्य में बिजली आपूर्ति के लिए कुडनकुलम संयंत्र समझौते पर हस्ताक्षर हुए? तो भारत और रूस के बीच में ये संयंत्र पर समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। एक्चुअली में रूस की ही मदद से ये कुडनकुलम संयंत्र स्थापित किया गया था। तमिलनाडु में ये कुडनकुलम संयंत्र है, न्यूक्लियर पावर प्लांट है। तो इसकी चार यूनिट जो है वो अच्छे से काम कर रही हैं, लेकिन दो यूनिट और बढ़ाना चाहता है भारत, जिससे इसकी क्षमता और बढ़ जाए। तो ये दो यूनिट और बढ़ाने के लिए रसिया ने सहयोग करने की बात करी हुई है और अभी मॉस्को में ये डील हुआ है। अभी एस जयशंकर जी ये गए हुए थे, व्लादिमीर पुतिन से मिले, वीडियोज़ वगैरह आपने देखा ही होगा, वायरल हो रही है। तो वहाँ पर जब पाँच दिवसीय दौरे पर थे तो यहाँ पर ये बात की भी डील हुई है, ठीक है ना। तो अब इसकी अगर छः यूनिट से पूरा पूरा चलेगा रफ्तार से तो 6000 मेगावाट की इसकी क्षमता हो जाएगी। हाल ही में प्रकाशित हुई पुस्तक four star of stars of destiny नाम की पुस्तक किसकी आत्मकथा है? Very most important question. Four stars of destiny ये पुस्तक है दोस्तों जनरल मनोज मुकुंद नरवणे जी की। नाम याद आ रहा होगा, ये पूर्व सेना प्रमुख रह चुके हैं भारत के। तो भारत के पूर्व थल सेना अध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवणे जी की जो आत्मकथा है, ऑटोबायोग्राफी है, फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी, ये आई हुई है और इसमें उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया हुआ है। ये 31 दिसंबर 2019 से 30 अप्रैल 2022 तक सेना प्रमुख रहे थे।
हाल ही में किसने पुष्पुल तकनीकी वाली अमृत भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई? तो अमृत भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है पीएम मोदी जी ने। पीएम मोदी जी ने ये पुष्पुल टेक्निक की, पुष्पुल क्या होता है ना, पुष्पुल टेक्निक वाली जो ट्रेन आई है अमृत भारत, इसकी खास बात यह है कि ये क्विकली स्टार्ट होगी और क्विकली ही स्टॉप हो जाएगी, बिल्कुल समझ लो एक गाड़ी की तरह है ना। तो, तो ये थोड़ा सा एडवांस वर्जन है ट्रेन का, तो क्विक स्टार्ट क्विक स्टॉप की अनुमति के साथ ये हुआ है, ठीक है। अगला, हाल ही में विश्व भारती विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के द्वारा खोजे गए बैक्टीरिया का नाम किस महापुरुष के नाम पर रखा गया? तो विश्व भारती विश्वविद्यालय ने एक बैक्टीरिया खोजा है जिसको गुरुवर रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम पर नाम रखा गया है, उस बैक्टीरिया का नाम है ना। रविंद्रनाथ टैगोर आप जानते हो साहित्य के नोबेल पुरस्कार विजेता हैं। इसका नाम रखा गया है बैक्टीरिया का पेंटोवा टैगोरी। क्या नाम रखा गया है? पेंटोवा टैगोरी। तो यहाँ पर टैगोर जी का नाम डेडिकेट किया गया है। Last question, Ayodhya railway station का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो अयोध्या रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके अयोध्या धाम कर दिया गया है। एक क्वेश्चन इसी में बोनस और ले लो, वहां के एयरपोर्ट का नाम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा था, उसका भी नाम बदल करके महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डा किया गया है। महर्षि वाल्मीकि वाल्मीकि हवाई अड्डा किया गया है, हवाई अड्डा किया गया है। ठीक है जी। अब एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूं, आप इसका आंसर कीजिए। अयोध्या जंक्शन का नाम अब बन जाएगा, 22 जनवरी को श्री राम जी वहां पर विराजेंगे। तो फिलहाल एक क्वेश्चन आपके लिए है, निम्न में से कौन सा पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी द्वारा खैबर पख्तूनख्वा चुनाव में नामांकित होने वाली पहली हिंदू महिला बनी है? ये नाम आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। यहाँ पर मैं तस्वीर भी इनकी दिखा देता हूँ। इन्हीं के साथ वीडियो को करते हैं एंड। इसकी क्विज और पीडीएफ आपको मिलेगी mjt ऐप पर। ऐसे सभी महीनों की क्विज और पीडीएफ mjt ऐप पर मिलेगी। टेलीग्राम पर भी पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम भी आप ज्वाइन कर सकते हो mjt education के नाम से। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो डू सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को, ठीक है ना। पसंद आई तो यहाँ तक देखते हुए आए हो, पसंद तो आई होगी तभी ना बने हुए हो, तो लाइक ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना, कोई चार्ज नहीं देना इसका। किताब अगर लेनी हो तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऑर्डर कर दो। और बाकी कोई भी बात के लिए आप जो है व्हाट्सएप हमें कर सकते हो। थैंक यू सो मच, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।